Asra को अपने अंदर सीवियर सेल्फ डाउट और लो सेल्फ एस्टीम से डील करना पड़ता है, जो सुल्तान के साथ उसके रिश्ते से और भी बढ़ जाती है। उसका मानना है कि वो सुल्तान की मोहब्बत के लायक नहीं है और उसके हाई स्टैंडर्ड्स को मीट नहीं कर सकती। मैं ना तो इंटेलिजेंट हूँ ना ही ब्यूटीफुल, असल में मैं सुल्तान के लायक नहीं हूँ। Asra को लगता है कि उसमें कॉन्वर्सेशनल स्किल्स की कमी है। वो सोशल गैदरिंग्स में ऑकवर्ड फील करती है और अपने हस्बैंड के लिए एम्बैरेसमेंट बन जाती है। ये सेल्फ लोदिंग उसको एक्सट्रीम थॉट्स तक ले जाती है, इंक्लूडिंग कॉन्टेम्पलेटिंग सुइसाइड, ताकि वो सुल्तान को एम्बैरेसमेंट से बचा सके। Asra को सोसाइटी के जजमेंटल गेज से भी डील करना पड़ता है। जब भी सुल्तान उसको सोशल गैदरिंग्स में ले जाता है, वो सबकी नज़रों का बोझ महसूस करती है, जो उसके इनसिक्योरिटीज़ को और इंटेंस कर देता है। जब भी सुल्तान मुझे गैदरिंग्स में ले जाता है, सब मुझे ही देखते रहते हैं। ये स्क्रूटनी सिर्फ Asra का परसेप्शन नहीं है। सुल्तान भी कंफर्म करता है कि लोग उनकी कंपैटिबिलिटी का मजाक उड़ाते हैं, जो Asra के सेल्फ डाउट को और भी बढ़ा देता है। ये सोच के वो सुल्तान की ज़िंदगी में एक गलती है, उसके मेंटल वेलबींग को अफेक्ट करती है। स्टोरी में एक और लेयर ऐड होती है जब परीज़े सुल्तान की फेथफुलनेस को क्वेश्चन करती है और Asra को यह बताती है कि उसने बहुत टॉर्चर एंड्योर किया है। जो कुछ तुम्हारे साथ हुआ, क्या तुम अब भी सोचती हो कि वो किसी के लिए फेथफुल हो सकता है? क्या वो किसी की मोहब्बत के लायक है? परीज़े सुल्तान को एक नार्सिसिस्ट के तौर पर दिखाती है, जिसके सक्सेस ने उसके सेल्फ वर्थ को टॉक्सिक लेवल्स तक इन्फ्लेट कर दिया है। उसका बिहेवियर डीपली नार्सिसिस्टिक और अनस्टेबल है। Asra के फैमिली प्रोफेशनल हेल्प लेती है ताकि सिचुएशन को समझ सकें और रेक्टिफाई कर सकें। डॉक्टर का असेसमेंट परीज़े के असर्शंस को कंफर्म करता है और सुल्तान को सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स और नार्सिसिज्म का पेशेंट डायग्नोज करता है। सुल्तान एक नार्सिसिस्ट है, सक्सेस ने उसका दिमाग खराब कर दिया है। डॉक्टर क्लियर वर्ड्स में कहता है कि Asra की वेलबींग इंश्योर करने का सिर्फ एक तरीका है कि उसको सुल्तान से दूर रखा जाए। सुल्तान के लिए साइकियाट्रिक ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, मगर वो भी ईयर्स ले सकता है और उसको गारंटी नहीं दे सकता। टेंशन तब क्लाइमैक्स तक पहुंचती है जब Asra के फैमिली सुल्तान से कॉन्फ्रंट करती है। फैमिली सुल्तान पर Asra को मिसट्रीट करने का इल्ज़ाम लगाती है और लीगल एक्शन और सेपरेशन की बात करती है। डॉक्टर ने कहा है कि जिसको मेंटल इलनेस है उसको ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, मतलब तुम सुल्तान। ये कॉन्फ्रंटेशन क्रिटिकल जंक्चर बन जाता है जहां फैमिली Asra को प्रोटेक्ट करने के लिए स्टेप इन करती है, मगर यह भी रिवील करता है कि फैमिलियल कॉन्फ्लिक्ट्स कितने डीप सीटेड हैं और चैलेंजिंग रोड अहेड है। सुल्तान इंडिग्नेशन और डेस्परेशन के मिक्स से रिएक्ट करता है, अपने आप को ह्यूमिलिएटेड और डिसरिस्पेक्टेड महसूस करते हुए। वो लाश आउट करता है और Asra के फैमिली को ब्लेम करता है कि उन्होंने उसको सुल्तान पर फोर्स किया और अपने आप को विक्टिम पोर्ट्रे करता है।
तुम लोगों को शुक्रगुजार होना चाहिए कि मैंने तुम्हारी साइको बहन का ख्याल रखा। उसके अग्रेसिव डिमीनर के बावजूद यह एविडेंट होता है कि सुल्तान डीपली अफेक्टेड है by the possibility of losing Asra, जो एक कॉन्फ्लिक्टेड और केओटिक एटमॉस्फेयर क्रिएट करता है। Asra फाइनली करेज इकट्ठा करती है अपनी ट्रू फीलिंग्स को वॉइस देने के लिए। वो एक्सप्रेस करती है अपनी डिजायर टू लीव सुल्तान और एक्सेप्ट करती है कि वो उसके साथ नहीं रह सकती। मैं तुम्हारे साथ वापस नहीं जाना चाहती, मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती। ये एडमिशन नैरेटिव में एक सिग्निफिकेंट टर्निंग पॉइंट होता है, जहां Asra अपनी वेल बीइंग के लिए स्टैंड लेती है, चाहे ये इमोशनल टर्बुलेंस को अनलीश करे। जब सुल्तान सिचुएशन की ग्रेविटी रियलाइज करता है, वो डेस्परेट होकर Asra से रिकंसिडर करने की भीख मांगता है, इंसिस्ट करता है कि सिर्फ वो ही उसको खुश रख सकता है। फैमिली की intervention एक फिजिकल ऑल्टरकेशन में एस्केलेट हो जाती है, जो इस बात तक पहुंचती है कि गार्ड्स को बुलाकर सुल्तान को प्रेमिसेस से रिमूव करना पड़ता है। Asra, मुझे लगता है इनके सामने भीख मांगने का कोई फायदा नहीं है। तुम्हारी फैमिली नहीं चाहती कि तुम खुश रहो। तुम्हारा घर है, तुम कंटेंट रहो। सिर्फ मैं तुम्हें खुश रख सकता हूँ। सिचुएशन रैपिडली डिटीरियरेट हो जाती है और Asra की डिस्ट्रेस क्लाइमैक्स तक पहुंचती है, leading to an emotionally charged confrontation, जहां सुल्तान को फॉर्सिबली रिमूव किया जाता है। इस कॉन्फ्रंटेशन के इमोशनल फॉलआउट से Asra की मां डीप डिस्ट्रेस में आ जाती है। वो मेडिकल असिस्टेंस बुलाती हैं ताकि Asra को टेंड किया जा सके, जो रिफ्लेक्ट करता है कि रिलेशनशिप ने उस पर सीवियर इमोशनल और फिजिकल टोल लिया है। ओ खुदा, मेरी बच्ची, ओ खुदा रहम कर, मैं डॉक्टर को बुलाती हूँ। Asra और सुल्तान की कहानी लेबरे करती है devastating impact of self doubt, societal judgment और टॉक्सिक रिलेशनशिप्स का। Asra के फैमिली का intervention और डॉक्टर का प्रोफेशनल एडवाइस अंडरस्कोर करता है।